बिस्मिल्लारमर्रहीम असलाम लेकून आज हम FIA Act 1974 के बारे में अंडरस्टेंडिंग डिवल्प करेंगे और सिर्फ अंडरस्टेंडिंग नहीं बलके इसकी एक कंचेप्चुली हम इसको ग्रिप करने की कोशिश करेंगे कि FIA है क्या इन फैक्ट हमारे सिलेबस में तो FIA Act 1974 है लेकिन अवराल जो आप इसकी कानूनी सेक्शन जब पढ़ते हैं इसके तो आपको ये चीज़ें याद रखना मुश्किल होती है क्योंकि कानून की जबान याद रखना मुश्किल होती है लेकिन FIA के बारे में हम बात करें तो हमने सिर्फ इतना पता चलता है कि कोई बाड़ी है जिसके जो पावर है काफी है और ये किसी भी बंदे को पकड़ सकते हैं किसी से कुछ भी पोईश सकते हैं और इन कमेंडेट कहीं भी चले जाएं तो ये मतलब इनके पावर है तो कुछ उसमें हकाइक भी है और कुछ हमारी अंडरस्टेंडिंग की वीक नैस है जिसके वज़ए से हमारा कंसेप्ट जो है इसके बारे में बना हुआ है तो सबसे पहले अगर हम FIA के बारे में अंडरस्टेंडिंग करें तो इसकी हिस्ट्री में हमें जाना चाहिए और जाना पड़ेगा और मैं जैसा के पहले अपने स्टुडेंट्स से अकसर कहता हूँ कि जो भी आप टापिक कवर करते हैं उसको कंसेप्टिली ग्रिप करें उसको देखिए कि टापिक है क्या इसका बैक्गराउंड क्या है इसका मकसद क्या है तो जब आप ये सारी चीज़ अंकवर कर लेते ह तो आपको वो टापिक ना कभी बोलता है और ना उससे कोई सवाल अगर कोई पूचा जाए तो कभी वो आप उसमें कंफ्यूज हो सकते हैं तो mcqs को रटा लगाने से कभी भी mcqs को आप याद नहीं करते हैं ना उनको ग्रिप करते हैं तावक्त यह कि जो आपका टापि यह की हिस्ट्री देखते हैं कि यह कब बना कैसे बना कैसे वुजूद में आया अब इसका क्या मेंडेट है और इसकी पावर्स क्या है और इसका रोल क्या है तो में कहां से यह काम बात शुरू होती है कि जब वर्ड वार फस्ट हुई जो 1914 से लेक 18 तक हुई थी उसमें बहुत ज़्यादा क्रप्शन होई थी जो गोर्मेंट के आफिसेज थे डिपार्टमेंट्स थी उनमें काफी जब मुमेंट हो रही होती है लाजिस्टेक की उ तो जो सेकंड वर्ड वार थी गल्बन उसमें भी इस चीज़ को जो है नलिफाई करने के लिए जो पावर्ज इसमें इन्वाल्व थी जो जंग के अजीम धौम में उन्होंने क्या सोचा कि एक ऐसी बॉड़ी बना दी जाए एक ऐसी पोलीस या इसी इन्वेस्टिगेशन क एक टीम बना दी जाए जो गौवर्मेंट की डिपार्टमेंट पे नदर रखे और जो जंग के दोरान में मूमेंट होती है और जैसा कि अगर आपको आईडिया हो तो जो हमारे गौवर्मेंट में पैपरा रूल जाए पब्लिक परक्यूर्मेंट रूल रेगुलेशन अथ है तो या जा खाना जंगी के हालात हूँ तो आप उनके को फालो नहीं करते हैं ना करना पर मजबूर करती है तो जब आपके रेगुलेशन अबंडन हो जाते हैं छोड़ जाते हैं उनको सस्पेंड कर दिया जाता है तो करप्शन के चांसे उतने ही बढ़ जाते हैं तो जो जंग अजीम दों थी उसमें भी यही एक अमल किया गया एक पुलीस टाइप तो उन्होंने फिर एक अपनी एक पुलीस इस्टैबलिश की इंडिया में जो वार के दोरान में कोई चीज़ों पर नजर रखेगी गोवर्मेंट की लाजिस्टिक की मुव्मेंट पर नजर रखेगी तो उससे यह बात शुरू होती है इसका पहले क्या मेंडेट था चलते इसका इसका नाम था स्पैशल पुलीस इस्टैबलिशमेंट मक्सद क्या था जो गोवर्मेंट की डिपार्टमेंट में करप्शन और सिप्लाई और प्रक्योर्मेंट की जो है इर्रेगुलरेटरी उनको कंट्रोल करना और यह वुजूद का में कभाई पाकिस्तान और इंडिया आपस में अलग हो गए तो पाकिस्तान ने इस पुलीस का नया नाम रखा जिसका नाम था पाकिस्तान स्पैशल पुलीस इस्टैबलिशमेंट पी एस पी इडिसाड़ इस्टैबलिशमेंट वाज गिवन स्कैयूल आफ अफेंस विद दी आडिनस आफ एट आफ नाइट आफ नाइट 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 तो सबसे पहले यहां पर एक और बात बताना चाहूंगा कि आडिनस वो होता है जिसमें आपकी पार्लिमेट बिलि कि यह दोनों को पार्लिमेट कहते हैं तो जब यह अमल में होती है इन एक्षन होती है अपकाप वोग利ूद में होती है अपना काम कहा रहे होती है तो उस वक्त जो हमात्रो वहोटिंग के गया थे तो है जब लागू किया अमल यानि कि जो पकिच्चान पेश्रेंट इस चा से जो आठमा था गालबान 1948 का उसमें इसकी मंजूरी दी कही थी तो टाइम गुदरता गया यह जो PSP ही है इसकी डिपार्टमेंट जो है यह डिपार्ट होती गई कैसे from investigation the offenses of bribery and corruption जो main थे bribery यानि के रिश्वत पोरी और corruption इससे हट के और इसका mandate बढ़ता गया अगेंस central government implies यानि के जो federal government को पहले central government कहते थे central government के जितने implies थे उन पे यह bribery और corruption के इलावा भी इसने अपना दाइराकार बढ़ा दिया था was given power to investigate cases relating to the offenses under the following laws तो कुछ बाकी जो लाज है उनके अंडर जो offenses आते थे वो भी यही जो पाकिस्तान special police establishment थी इसको mandate दिया गया पहले इसका क्या था बराइबरी और corruption को कंट्रोल करना अब इसका mandate कैसे बढ़ गया कौन कौन से जो कानून थे जिनके अंदर अगर कोई violation होती थी तो भी FIA ही लेकिन अस वक्त अस वक्त इसका ना यानि कि राज़दारी का act है उसके 1923 उसके secret act तो उसमें जितने भी offenses अगर कोई secrecy कोई leak करता था तो उसको भी यह पाकिस्तान special police establishment ही लोकाफटर करती थी उसको deal करती थी इसके इलावा जो foreign exchange regulation है यानि कि जो currency आप change करते हैं दूसरे ममालिक की currency के साथ उसका जो act है 1947 उसके जरीए कोई अगर violation होती थी तो उसके crimes को भी यही body देख रही थी इसके लवा passport के जो offenses होते थे आने जाने के जो पाकिस्तान चे अंदर और बार के जो लोग थे यह पाकिस्तानी लोग थे passport के relevant जो अगर दो नमरी को करता था या उसके अंदर कोई offense करता था उसको भी यही जो बाड़ी थी PSPE वोई लोग अफ्टर कर रही थी इसके लाव अकस्ताम एक 1959 यह जो हमारे पास जो चार मवीद थे लाज थे उनके अंदर भी अगर कोई वाइलेशन होती थी तो उसको भी कौन डील कर रही थी पाकिस्तान स्पेशल पुलीस इस्टैबलिमेंट तो यह जो एक पेश की थी मिस्टर गुल आमद ने यह उने सुबादर में इसने पार्लिमेंट को पेश की थी तो इसने सजेस्ट किया था के फैडरल गोर्ड में जो है विफाकी हकूमत जो है उसके पास एक पुलीस की और्गनाजिशन कम्प्लीट होने चाहिए जो दर्ज जाल मौमलात को देख रही कौन कौन से उसमें होते हैं समगलिंग यानि कि इलीगल जो चीजों की लेके आना लेके जान नर्कोटेक्स मन्षियात के मुतालिक कि इसके लवा करंसी के जो अफैंसेजज उसके लबाएं इनफॉर्मेंट अफ लाजग रिलेटेंग टूफार्नर्स जैनी कि जो घरमुलकी है उनके आने जाने जाने इमिग्रेशन का जो आने जाने का मौमलाइट है या प्रमलोगेट किया गया और फैडरल इन्वेस्टिगेशन एजनसी बना दी गई थी अच्छा तिल नाव 2004 तक बात करें तो यह एक ही बाड़ी थी यानि कि इसका क्या रोल था वाज एंटी क्रॉप्शन एंड वाइट कॉलर क्राइम ट्रीटिंग 2004 2004 तक यह वाइट कॉलर क्र लाइबरी थी क्रॉप्शन थी इन मौमलात को यह देख रही थी गवर्मेंट ट्रांसफर एंटी क्रॉप्शन एंड एकनॉमिक क्राइम फंक्शन टू दिन है जैसा कि आपको याद हो तो मुश्रफ के दौर में नहब बना था कि मुश्रफ ने इस एरिया को यानिके एंट इसने लीडिंग रोल अदा कर रही थी किस-किस मौमलात में एंटी यूमिन समेख लेंग जो इनसानों को यानिके लोगों को वीजा वगारा देने के लालच में जो यहां से किसी कंट्री में लेके जाते थे और वहां पर उनको मिस्यूज करते थे किसी भी तरीके कार्थ से एंड इन्वेस्टिगेटिंग केसे आप काउंटर फीट करंथी और जेली जो करंथी है उसका या जो जेल साजी का मौमला है करंथी के मुतालिक दो नंबर नोट बगारा बचापना या करंथी को एक जगा से दूसरी जगा शिफ्ट कर लेना या हर्डिंग कर लेना तो इस क्या काम कर सकती? Investigation into specialized and organized crime एक normal को जो एक इदम किसी से हो जाए वो तो अलग होता है एक organized crime होते हैं या गैंग बनते हैं वो पता क्या लूट मार का का काम करते हैं या इंसानों के समगलिंग का काम शुरू कर देते हैं या जो करंथी है एक जगा से दूसरी जगा वो shifting का मौम मामलाथ शुरू कर दिते हैं तो इस तरह के जो मामलाथ होते हैं उनको क्या करता है एफ़ाई ये देखता है इसके लावा immigration anti and anti smuggling, तो immigration के जो मामलाथ हैं और इसके लावा anti smuggling जो है वो भी सारे area को भी FIA look after कर रहा है dollars के लावा personal identification, secure comparison and evaluation system, यानि कि इन्सान की पहचान जो नादरा वगारा के जरीए आप कर सकते हैं, या जो आपको पासपोर्ट बनते हैं, उनके मामलात भी जितने हैं, वो भी FIA लोकाफटर कर रहा है, इसके इलावा anti-human smuggling and trafficking, तो इन्सानों की जो smuggling है, उसके जो violation वगारा या जो उसके कानू की जितने मामलात हैं, और fingerprint में जो दो नमरी होती है, या कोई उसके cyber crime वगारा है, वो भी इसके को FIA देख रहता है, इसके इलावा intellectual property rights, यानि कि किसी के talent की वजाते हैं, या किसी के अपनी writing वगारा थी, वो उसको कोई misuse करता है, या कोई अपने नाम से लेके छापता है, तो वो भी FIA देखता है, इसके लावा Interpol, यानि कि अगर आपका कोई बंदा किसी घार मुल्कियों में चला जाए, तो वहां से आप किस तरह लेका आते हैं, Interpol का एक system होता है, यानि कि police to police आपस में relation होता है, इनका आपस में एक agreement होता है, तो उसके जरीए ये Interpol का रोल हमारा था, जो introduction के FIA वजूद में कैसे आई, नैब से अब इसका क्या तालोग है, अब इसका professional mandate क्या है, अब हम चलते हैं, जो हमारे main syllabus का भी हिस्सा है, Federal Investigation Agency Act 1974, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, कि ये section जो है, ये act 1974 का, और गुल एहमद ने जो report पेश की थी, उसके 1975, 1975 में आठे नंबर पे जो act पास हुआ था, ये वो ही था, इसके लाग में हम बात करें, तो an act to provide for the constitution of federal investigation agency, गजजट of Pakistan, extraordinary, एक नर्मल होते हैं, एक जो है, आप नर्मल रूटीन से जो हट की काम करते हैं, उसको क्या कहते हैं, extraordinary गजजट होती है, ये part 1 है, उसका 17th, January 1975 को publish ह बाता, there is, it is expedient to provide for the constitution of a federal investigation agency for the investigation of certain offenses committed in connection with matters connecting, concerning the federal government and for the matters connected therewith, तो मक्सद क्या है, ये जो body बनी, FIA, इसका mandate क्या है, ये federal government के relevant जितने matters होते हैं, या उनके जो मौमलात होते हैं, उनसे जुड़े हुए जो मौमलात होते हैं, उनको देखना, FIA का काम है, it is hereby enacted as follows, तो इसका short title जो पहला section है, वो क्या है, short title extent के कब तक ये apply होता है, किस जगह पे apply होता है, और ये commence कब होता है, this act may be called as the federal investigation agency act 1974, अब इस में से आपने word to word हर एक पे गहुर करना है, क्योंकि जो MCQs बनेंगे, यहां से चोटे चोटे बनेंगे, और मेरे पाँच से लेकर दस नमबर तक इस section से होता है, और ये hardly section जो है, आप एक गंटे में तयार कर सकते हैं, तो मतलब आप अगर इस section को सही cover करते हैं, तो आपके पाँच ये दस नमबर ये साथ नमबर जितने भी होता है, पाँच से ज्यादे ही होता है, at least पाँच तो होते ही ह called the Federal Investigation Agency Act 1974, इसका complete नाम कहा है, FIA Act 1974, section 1 कहता है, section 1 का subsection 2 कहता है, it extends to the whole of Pakistan and also applies to the all citizens of Pakistan and public servants wherever they may be, अब यहाँ पर ये बात है, wherever they may be, इसका मतलब ये है कि कोई भी शहरी है, बले वो कहीं, public servant भी है, यानि कि वो मुलाजमत भी कहा रहा है, तो वो इससे मुबरा नहीं है, इससे छूटा हुआ नहीं है, और अगर कोई out of the country चला जाए और servant of the Pakistan रहा है, या citizen of Pakistan रहा है, public servant रहा है, या citizen of Pakistan रहा है, तो फिर भी वो इसके अंडर रहेगा, यानि कि FIA उस पर apply होगी, उसका उपर control रहेगा, तो ये लागू कब होगा, it shall come to force advance, यानि कि जब ये पास कि anything repugnant in the subject or context, तो मतलब ये है कि इसमें जो चीज़ें आने वाले definition पढ़ने है, उनका मतलब यही रहेगा, तब वक्त ये कि कोई उस definition को या उस act को खतम कर दिया जाए, या उससे कोई और meaning extract कर दिया जाए, लेकिन अभी तक इसके यही मानी होगे, जो हम अभी यहाँ पर जब भी कहेंगे, तो it means FIA, Federal Investigation Agency, code का मतलब है, means the code of criminal procedure, CCP 1898, act 5 of the 1898, तो code से जब भी मतलब लें, तो आप CCP, यानि कि code of criminal procedure 1898 लेना है, इसके लब डिरेक्टर जनरल की जब बात करें, इस कानून के जरीए, यानि कि FIA 1974 के जरीए, तो director general का का मतलब है, means the director general of agency, कोई और director general नहीं, बलके सिर्फ और सिर्फ इस agency का director general, तो provincial police कौन सी होती है, means the police constituted by provincial government under the police act 1861, जो police का act था 1861, उसमें सुबों को ये हक दिया गया था, कि वो अपनी provincial police मिनाए, तो इस हक को, यानि कि police act 1861 के जो mandate दिया गया था, उसके जरीए, अगर कोई जो सुबा है, व तो वो provincial police कहलाएगी, अगर कोई और वो rule फालो करते हैं, तो वो provincial police नहीं कहलाएगी, इसके लबा public servant का मतलब यह है, means a public servant as defined in section 21 of the Pakistan, panel code PPC act 1860 and includes an employee of any corporation, जहां पर definition आपको public servant के clear होनी चाहिए, कि employee of any corporation or other body or organization, set up, controlled or administrated by or under the authority of the federal government, यानि कि federal government के अंडर कोई भी इदारा है, कोई भी corporation है, कोई भी organization है, उसका जो काम करने वाला मुलाजिम होगा, उसको क्या कहेंगे, public servant, special police कौन सी होती है, means the Pakistan special police establishment, तो Pakistan special police establishment कौन सी है, FIA वाली जो 1948 में बनी थी, under the Pakistan special police establishment ordinance 1948, तो 1948 में जो व्जूद में आई थी, उससे जो बनी थी, उसको special police कहाएंगे, specified person का मतलब चाहे, means the person who were appointed to post, और in और under provincial police, in persons of the article 3 of the special police and provincial police, यानि के special police और provincial police जो article 3 के जरिये बनी थी, जो amalgamate हुई थी 1962 में, तो police act 1961 था, special police act 1948 का था, इन दोनों को amalgamate कभी किया था, 1962 में, यानि के दोनों police को जितने भी थे, इनको right दिया गया था, आप किस कोई कौन से चाहर करते हैं, बलकि इन दोनों police को आपस में merge कर दिया गया था, amalgamate कर दिया गया था, इसके लवा rules की बात करें, कि तो rules का क्या मतलब बता है, means rules made under this act, यानि कि act 1974, जो FIA act है, इसके अंदर जिसने भी अब rule बनाएंगे, उसको rule कहेंगे, section 3 है, constitution of the agency के, agency, यह जो FIA की agency है, कब बनी, notwithstanding anything contained in, या इसका right किया, यही है section 3, जिसमें सारी इसको powers मिलती है, यह जो section बनता है, notwithstanding anything contained in any other law of the time being enforced, the federal government may constitute an agency to be called the federal investigation agency for inquiry into, तो जो federal government है, कोई भी कनून है, कोई भी मुझूद होए, तो उसका बावजूद federal government के पास right है, कि वो FIA बना सकती है, उसने बना दी, जिसका mandate का है, वो inquiry करे, किसके बावर रग में an investigation, और investigation भी कर सकती है, आप the offences specified in this schedule, कि जो schedule में offences दिये गए हैं, जिनके बारे में हमने पहले बात भी की, तो वो इसके under आएंगे, including an attempt or conspiracy document, यानि कि कोई भी आप मुल्क के खिलाफ कोई जो दुश्मनी के लिए, या उसकी conspiracy करते हैं, ये कोई बगावत के लिए कोई करते हैं, या फिर an abattment of any such offence, या कोई इस तरह की बगावत में आप उनकी मदद करते हैं, इस तरह का जो भी offence होगा, जो federal government है, उसके पास right है, कि वो अपने आपको protect करें, federation को intact रखने के लिए, एक मजबूत रखने के लिए ये इधारा बनाया गया, इजन्सी शेल कंसेस्ट आप दी डारेक्टर, इजन्सी किस किस पे मुझत में मिलोगी, तो यहां पे section 4 शुरू होता है, यहां पे बड़े important दो MCQs बनते हैं, और बड़े confusion वाले हैं, लेकिन मैं आपको समझाओंगा, तो इंशाल आप नहीं बूलेंगे, superintendence and administration of the agency, दो चीज़े हैं, एक है superintendence, यानि कि superveillance, और एक है उसको इधारे को चलाना है, अब दोनों में फर्क है, superveillance होती है, थोड़े से उपर लेवल पर और administration होती विदिन, तो of the agency के बात करें, तो superintendent जो है, FIA की superveillance कोन करेगा, वो federal government करेगी, क्योंकि आपको पता एक body है FIA की, तो इस body के उपर कोन है, वो है जिसने बनाया, किसने बनाया, federal government ने, तो federal government ही इसकी superintendence करेगी, तो अगला point आता है, the administration of the agency shall best in the director general, तो इसकी administration कोन करेगा, director general, whom shall exercise in respect of the agency such of the powers of an inspector general of police under the police act 1861, five of the 1861 as may be prescribed by rules, तो rules में जैसे बात की गई है, लेकिन यहां पर आपने बात याद रखने के superintendence कौन करेगी, federal government, federal government किसको appoint करती है, head of the FIA, director general को, अब administration उसकी कौन करेगा, director general ही करेगा, क्योंकि उसको head बना दिया गया, तो इसकी power क्या होती है, director general of the FIA, यह equal to the rank of the inspector general of police, IG police के बरबर का होता है, और इसके पास जो power होती है, किस police act के जरीए 1861 में जो IG के पास होती है, इसके पास भी वही होती है, तो आने वाले lecture में हम पढ़ेंगे, जो members हैं, FIA के उनकी क्या powers होती है, और इसको हम detail से आगे लेके चलेंगे, गल्बान इसके तीन lecture बनेंगे, तो यह हमारा आज demonstrative टाइप एक lecture था, यह हम जैसे हमने इसको पढ़ा, तो आप जो पूरा इसका syllabus है, assistant director का हम इसी तरीके से online इसको cover भी करेंगे, lecture बनेंगे, और फिर जब हमारे lecture एक topic पर खतम हो जाया करेंगे, तो हम उनकी theory भी MCQs बगारा किस तरीके से cover कर सकेंगे, यह देखें जैसे question एक है, FIA Act was published in Pakistan, गजजट on, यह short question है, 17th January 1975, और इसमे is the short title of this act, this act may be called the Federal Investigation Agency Act 1974, इसके लवाँ अगर बात करें, what is the, what is its extent and application, कब, कहां तक यह apply किया जाता है, और कब यह commence होगा, it extends to the whole of Pakistan, and also apply to the citizens of Pakistan and public servants, wherever they may be, तो यह इसका जवाब बनता है, लेकिन यह है short, लेकिन हम इनको MCQs में भी cover करेंगे, ताक हमारे जितनी भी इसमें बगारा, वो खतम होचती गया, तो यह एक बड़ा comprehensive हमारा plan है, preparation का, तो उमीद है कि आपको समझ भी आई होगी, और जो आपके question से उनका जवाब भी मिल गया होगा, कि हम तेजारी कैसे करेंगे, thanks for watching, Allah peace.